Hi friends, very good morning to all of you guys. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोग का स्वागत है अपने current affairs के शो में, जहां हम लोग सुबह आठ बजे बात करते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज के ऊपर। जो भी हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है उन सभी के ऊपर हमारी नजर होती है, उन सभी से हमारा सरोकार होता है। चलिए सर, मैं आपको बताना चाहूंगा पहले कि बहुत सारे नए बच्चे होते हैं, उन सभी के लिए मैं ये कहना चाहूंगा कि देखिए current affairs यानी कि जो न्यूज़पेपर है इनफैक्ट पढ़ना ये अपने आप में बहुत चैलेंजिंग काम होता है। हर कोई आपसे बोलेगा कि जब भी आप तैयारी करते हैं यूपीएससी के न्यूज़पेपर आपको पढ़ना चाहिए। आप खुद से न्यूज़पेपर पढ़ने बैठेंगे तो आपको एक तमाम बहुत लंबा वक्त लग जाता है, सुबह से लेकर शाम तक आप न्यूज़पेपर ही पढ़ते रह जाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह होती है कि जब आपने न्यूज़पेपर पढ़ के इतने दिन भर में लगाकर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा, उसका आउटपुट अगर शाम में आप देखेंगे तो जीरो निकलता है। आप देखेंगे कि जो चीज़ें हमें पढ़नी चाहिए उसमें से क्या चीज़ें हमने पढ़ा, क्या नहीं पढ़ा, बहुत सारे ऐसे बातें न्यूज़ आ जाती हैं जो कि हमारे जिसका सरोकार हमारे एग्जामिनेशन से होता ही नहीं है। तो मेरी ये कोशिश है यहाँ पर मैं कि इस सेशन के माध्यम से मैं आपको current affairs भी दूं, साथ ही साथ मैं आपको खुद से भी current affairs पढ़ने के लिए प्रेरित करूं कि कभी भी अगर आप खुद से न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपको समझ में आना चाहिए कि किन किन न्यूज़ पे न्यूज़ेस को हमें क्या करना है, कलेक्ट करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। ठीक है, तो आइए अपनी बात हम लोग शुरू करते हैं। आप लोग आ गए होंगे तो प्लीज सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। जितने भी लोग हैं please do like and share it maximum sirs and ma'ams, ठीक है ना। जितने भी लोग हैं प्लीज सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहिए। ठीक है सर्स एंड मैम्स, आ जाइए। चलिए हम लोग अपने current affairs के शो के बारे में बात करें। इससे पहले एक छोटी सी जानकारी आपके अपने पवन सर के बारे में। It's a brief introduction about your Pawan sir. ये हमारा क्वालिटी ग्रुप का टेलीग्राम लिंक है, इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा फॉर एवरीथिंग। ठीक है, एग्जामिनेशन का डेट आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून है, मैं आपको याद दिलवाता रहूंगा जब तक कि आखिरी तारीख नहीं हो जाती है। नौ दिन रह गए हैं, प्लीज फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। चौबीस मार्च को आपका लास्ट है फॉर्म फिल करने का डेट और सिक्स पी एम तक आपको इसको फॉर्म को फिल करना है। टोटल वैकेंसी सात सौ बारह है। UPSC online dot nic in पे जाकर के आपको फॉर्म को फिल करना है सर्स एंड मैम्स। ठीक है, चलिए आ जाइए, हमें जो पहली बात करनी है आज हम लोग बात करना शुरू करते हैं। What is the first news today. ठीक है ना, अभी आप देख रहे होंगे कि कई जगहों पे, कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। ठीक है ना, विधानसभा का चुनाव होने को है। ठीक है, देर आर सर्टेन स्टेट्स जहां पर विधानसभा का चुनाव होने को है। और आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास, निर्वाचन आयोग के पास यह जिम्मेदारी होती है कि वे स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव करवाएं। It must conduct a free and fair election of India, conduct free and fair election in India, right? तो यहीं पर एक बात यह भी आती है कि आपने देखा होगा कि कई बार ऐसा होता है कि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, आज तो सोशल मीडिया का जमाना ही चल रहा है और आप लोगों को बताने की क्या जरूरत है, आप सभी लोग तो इस सोशल मीडिया के चैंपियन हैं। ठीक है ना, आप सभी लोग व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, ब्लॉग हो, फेसबुक है, एटसेट्रा।
तो ये होता क्या है कि एक कंडक्ट होता है, चुनाव का कंडक्ट होता है कि चुनाव के समय जब आपका चुनाव होने वाला होता है तो उसके 48 आवर्स के अंतर्गत आपको ना किसी प्रकार का कोई कैंपेनिंग नहीं करना होता है। ये इसलिए किया जाता है कि किसी प्रकार का आप उस बीच में पूरी तरीके से ट्रैंक्विलिटी मेंटेन करेंगे, शांति मेंटेन करेंगे और वोटर को आप इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहीं पर मैं आरपीए है, आरपीए का मतलब होता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, जिसको बोलते हैं जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। ये जो जन प्रतिनिधित्व 1951 है उसका एक सेक्शन है दैट इज कॉल्ड 126, सेक्शन 126, ठीक है ना। इस 126 के अंतर्गत ये बताया गया है कि जो भी मीडिया वाले लोग हैं, आपने देखा होगा कि मीडिया वाले का काम होता है कि जितने भी न्यूज वगैरह हैं उन सभी को कवर करना। तो चुनाव होने वाला है, चुनाव में लोग भागीदारी करने वाले हैं, सभी लोग आने वाले हैं, तो इस समय ऐसा कोई भी इंटरव्यू, कोई भी मीडिया डिस्कशंस, पैनल डिस्कशंस आदि ना हो, ठीक है, या किसी प्रकार का अन्य और भी कोई भी संवाद ना हो जिसके माध्यम से जो वोटर हैं उनको इन्फ्लुएंस किया जा सके, उन्हें प्रभावित किया जा सके और वो उसको जो है कंसीडर किया जा सके किसके कैंपेन के रूप में, पॉलिटिकल कैंपेन के रूप में, ठीक है। तो इसे उन्हें मनाही की गई है। तो अभी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, अभी उन्होंने क्या किया है कि जो सेक्शन 126 आरपीए एक्ट 1951 के अंतर्गत जितने भी मीडिया वाले उनको इन्वाइट करते हुए ये बताया है कि इन राज्यों में इस समय से चुनाव होने वाला है, तो इस टाइम पीरियड में certain time period that is of 48 hours होता है, उस दौरान आप किसी प्रकार का मीडिया कैंपेनिंग करने नहीं देंगे, आप नहीं करेंगे, जिससे कि वोटर प्रभावित हो और पूरी की पूरी तरीके से शांति व्यवस्था बनाई रखी जा सके, ठीक है। वोटर अपने स्व विवेक का प्रयोग करते हुए चुनाव में अपना वोट डालें, ठीक है। और आप जानते हैं कि आपके यूपीएससी के एग्जामिनेशन में मेंस के सिलेबस में पूरी तरीके से क्लियर किया गया है सेक्शन, ये जो आरपीए 1950 एंड 1951 दोनों ही के दोनों आपको पढ़ने हैं। तो इसी सिलसिले में ये काफी महत्वपूर्ण न्यूज है हमारे पास, तो आइए इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 इसी संदर्भ में ये है। देखिए क्या है कंटेक्स्ट, मैं आपको बता दूं, कंटेक्स्ट मैंने आपको बताया है कि जनरल इलेक्शन होने वाला है जो है कहां पर, लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, विधानसभा में। ये कौन कौन सा है? असम है, केरल है, पुडुचेरी है, तमिलनाडु है, वेस्ट बंगाल है 2021, ठीक है ना। सो ये यहाँ पर मैं इतने राज्यों में आप देख रहे होंगे जो पांच जगह है, 1 2 3 4 5, ये पांच जगहों पर मैं आपके यहाँ चुनाव होने वाला है, विधानसभा का चुनाव होने वाला है। तो इसमें क्या गया है कि इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने क्या किया है, सबका जितने मीडिया वाले हैं, all media is invited to section 126 of representation of peoples act 1951। सीधा सवाल पूछा जा सकता है आपसे कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 का जो सेक्शन 126 है वो क्या कहता है, किस बारे में दिशा निर्देश जारी करता है, या सीधे आपसे पूछ लेगा कि मीडिया लोगों को भी जो बताया गया है प्रोहिबिट किया जाता है, मना किया जाता है कि किसी प्रकार का इलेक्शन मैटर को by means of inter alia television हो, सिमिलर एपरेटस हो, during the period of 48 hour before the hour fix for conclusion poll in the constituency, आप किसी प्रकार का कोई भी आप प्रचार प्रसार नहीं करेंगे, ठीक है। तो this is your simple RPA 1951 section 126। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस संदर्भ को समझ पा रहे होंगे। Is invited to the section 126 of the Representation of People's Act 1951 that prohibits, वो क्या करता है, प्रोहिबिट करता है displaying any election matter, displaying any election matter by means of by means of television or similar apparatus during the period of 48 hours before the hour fixed for conclusion of poll in constituency, ठीक है ना, before the hours fixed for conclusion of poll in a constituency, ठीक है ना। इतनी बात सभी लोग समझ गए। इसी संदर्भ में ये हमारे पास है। अब देखते हैं क्या कहता है सेक्शन 126 ऑफ आरपीए 1951, यानी कि जो जन प्रतिनिधि अधिनियम 1951 है उसकी जो धारा 126 है वो कहती क्या है, क्या कहता है ये, यहाँ पर जान लेते हैं हम लोग। तो ये जो आपके पास सेक्शन 126 है ऑफ आरपीए 1951, वो सिंपली क्या करता है, प्रोहिबिट करता है, मना ही करता है। किसको प्रोहिबिट करता है सब? इलेक्शन कैंपेन एक्टिविटीज को, जितने भी इलेक्शन कैंपेन एक्टिविटीज हो रही हैं, ठीक है, इन सभी को प्रोहिबिट करता है थ्रू पब्लिक मीटिंग्स, जिसके पब्लिक मीटिंग्स के माध्यम से आप देखेंगे प्रोसेशंस के माध्यम से, etcetera, displaying of election matter by means of television and similar apparatus. किसी भी इलेक्शन मैटर को आप क्या करेंगे, आप यहां पर में आप इसको आ, जो है सो आप आ, आ, मतलब कि आप through public meetings, procession etcetera, displaying of election matter by means of television similar apparatus आप नहीं करेंगे, आप नहीं दिखाएंगे। ये बातें कही है। The purpose sought to be saved served by the by this prohibition is provided a period of tranquil, यानी कि साइलेंस पीरियड होना चाहिए, ये ट्रैंक्विल पीरियड होना चाहिए, that is called silence period, यानी कि इसमें आप वोटर को किसी भी प्रकार से प्रभावित करने की कोशिश नहीं करेंगे, किसी प्रकार का कोई पॉलिटिकल कैंपेन नहीं होगा for the electors before the voting day, यानी कि चुनाव के दिन से पहले आपके पास कुछ भी, आप किसी प्रकार का आप जो है सो इलेक्शन कैंपेन नहीं करेंगे। जनता को स्वविवेक के आधार, आधार पे, स्वविवेक के आधार पे उन्हें वोट देने दिया जाएगा, वो साइलेंस जोन में जाकर वोट देंगे, किसी प्रकार का से उन्हें इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं की जाएगी, पूरी तरीके से ट्रैंक्विल जोन मेंटेन किया जाएगा। और यही कारण है कि सेक्शन 150, आ, जो 126 है आपका आरपीए 1951 का, इसके बारे में प्रावधान किया गया है, जनप्रतिनिधि अधिनियम में प्रावधान किया गया है। So that is very important sir and ma'ams, ठीक है ना। चलिए, तो ये याद रखें, that is very important sir, इसको प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी दोनों के लिए तैयार कर लीजिए। सो आपने देखा इन अ मल्टीफेज इलेक्शंस, अब मान लेते हैं कि किसी, जब किसी राज्य में मल्टीफेज में इलेक्शन हो रहा है, ठीक है ना, मान लें एक चरण में, दो चरण में, तीन चरण, पांच चरण होता है, एक चरण में ना होकर के दो तीन चार पांच चरण में, कभी कितने चरण में भी हो रहा है, that is called multiphase elections. अगर कभी यहां हो रहा है तो जो साइलेंस पीरियड होगा ना, जो साइलेंस पीरियड होगा वो लास्ट 48 आवर्स का, लास्ट 48 आवर्स का होता है, may be on in certain constituency, ये कुछ ही कॉन्स्टिट्यूएंसीज में हो सकता है, कुछ निश्चित निर्वाचन क्षेत्र में होगा, while campaign is ongoing in the other constituency, ठीक है ना, जबकि दूसरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में जहां चुनाव अभी की तारीख अभी नहीं दी गई है वहां पर में आप क्या कर सकते हैं, अपनी कैंपेनिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे माने किसी राज्य के अंतर्गत एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में चुनाव आपका परसों होने वाला, कल होने वाला, तो आज से वहां पर साइलेंस जोन मेंटेन हो जाएगा, लेकिन वाई कॉन्स्टिट्यूएंसी उधर ही है जिसका चुनाव होना है आज से 10 दिन के बाद या 5 दिन के बाद, तो वहां पॉलिटिकल कैंपेन चल सकता है। So that has been allowed here, ठीक है, ये अलाउ किया गया है। So in multi-phase election, the silence period of 48 hours may be on in certain constituencies while campaign is ongoing in other constituencies, ठीक है ना।
In such event there should not be, there should not be any direct और इनडायरेक्ट रेफरेंसेस, ठीक है, ऐसे केसेस में कोई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रेफरेंसेस नहीं होंगे amounting to soliciting support for parties और candidate in the constituency observing the silence zone, ठीक है, should not be any direct और इनडायरेक्ट, ठीक है ना, इनडायरेक्ट, एनी डायरेक्ट और indirect references amounting to soliciting support for parties, ठीक है ना, ऐसा कुछ भी यहां पर नहीं किया जाएगा क्योंकि पार्टी को यहां पर सपोर्ट देने का अनुरोध किया जा सके। During this silence period star campaigners, star campaigners का मतलब होता है कि आप देखें कि कोई बहुत बड़ी जो नामी हस्तियां होती हैं जिसे लोग जानते हैं, जैसे कि बॉलीवुड स्टार्स हो गए, जैसे हेमा मालिनी जी हो गई बीजेपी के लिए, तो ये लोग क्या करते हैं कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए जो है सो क्षेत्र में जा जा करके उनको लोगों को अपील करते हैं पार्टीज के बारे में, इन्हें वोट देने के लिए, that is called star campaigners, जैसे हेमा मालिनी जी बीजेपी के लिए है, ठीक है ना। तो आप देखें क्या कि यहां पर क्या during this silence period star campaigners and other political leaders should refrain, उन्हें रोकना, अपने आप को रोकेंगे from addressing the media by way of press conference and giving interviews on election matters, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल ये जो एक्ट है, जो सेक्शन 126 है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का, वो बिल्कुल इस बात के लिए मना ही करता है कि कोई भी साइलेंस जोन के अंतर्गत जो साइलेंस पीरियड 48 आवर्स का होता है उस दौरान कोई भी स्टार कैंपेनर या पॉलिटिकल लीडर क्या करेगा, मीडिया में किसी प्रकार की बातें नहीं करेगा, कोई भी मीडिया कॉन्फ्रेंस नहीं करेगा जो कि इलेक्शन मैटर के बारे में चर्चा करता हो। तो यहां पर किसी प्रकार का इस तरह का कोई भी इलेक्शन मीडिया कैंपेन नहीं चलेगा ताकि लोगों को प्रभावित किया जा सके। ये देख लिया आपने। In this connection attention is always invited to section 126A of RPA 1951। In this connection attention is also invited which prohibits conduct of exit poll and dissemination of results during the period mentioned therein. ये 48 आवर्स के अंतर्गत आपका जो एग्जिट पोल होता है वो भी नहीं चलेगा। जब आपका इलेक्शन खत्म हो जाता है, काउंटिंग शुरू हो जाती है, तो उसके आधे घंटे के बाद ही एग्जिट पोल आपका शुरू होता है, उससे पहले नहीं हो सकता, ठीक है ना। So conduct of the exit poll and dissemination, dissemination of its results during the period mentioned therein, that is the hour fixed for commencement of poll in the first phase and half an hour after close of the poll. इसके बाद ही आप ये अपना एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल जो कुछ भी है वो सारी चीजें जारी कर सकते हैं। ये फर्स्ट फेज में जो पोल शुरू होता है उसके से लेकर के जब तक चुनाव जो है खत्म नहीं होता उसके आधे घंटे तक आप किसी प्रकार का कोई एग्जिट पोल वगैरह कुछ भी आप नहीं दिखा सकते। You should, you are not allowed to do, do any such kind of things. मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं? तो ये पूरा पीरियड याद रखना है कि जो ट्रैंक्विल पीरियड है सर वो दैट इज ऑफ 48 आवर्स, ये 48 घंटे का होता है और ये कब से कब तक चलता है ये भी आपने अभी समझ लिया, राइट सर्स एंड मैम्स। चलिए आ जाइए सर, हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
इतनी बातें सर सभी लोग समझ पा रहे हैं? That should be very clear in your mind sirs and ma'ams, right. चलिए, सो ये हो गया आरपीए 1951 के बारे में। अब देखिए इसी में अभी क्या है कि आप जानते हैं कि अभी जमाना आ गया है सोशल मीडिया का, ठीक है। तो हमारे पास Internet and Mobile Association of India, that is called IAMAI है, ठीक है ना, हैज आल्सो डेवलप, डेवलप इसने खुद से किया है, जो इंटरनेट एंड मोबाइल एसोसिएशन है इंडिया का, उसने खुद से डेवलप किया है voluntary code of ethics, voluntary code of ethics for all participating social media platforms to ensure free, fair and ethical uses of their platforms. यानी कि जो आपका है व्हाट्सएप ग्रुप है, या आपका क्या कहते हैं, अ, फेसबुक है, ट्विटर है, ब्लॉग है, कुछ भी है, ठीक है ना, टेलीग्राम है, तो इन सबों से आप फ्री फेयर इलेक्शन करने के लिए इथिकल मीन्स का प्रयोग करेंगे। इस दौरान कोई भी ऐसी बातें नहीं पोस्ट करेंगे जिससे कि वोटर प्रभावित हो सके। Maintain integrity of electoral process during the general elections to the Lok Sabha 2019, इसमें ये इसने लिया गया था, ठीक है। So Internet and Mobile Association of India has also developed a voluntary code of ethics under this provisions, ठीक है। अब आ जाइए कि किसी ने भी अगर सेक्शन 26A, 126A, 9, आ, जो आपके पास आरपीए 1951 है, इसको अगर वायलेट करने की कोशिश किया या कॉन्ट्रावीन करने की कोशिश करता है, यानी उल्लंघन करने की कोशिश करता है इस धारा का, तो यहां पर प्रावधान है सब सेक्शन 1 के अंतर्गत shall be punishable with imprisonment, यहां पर मैं आपको कारावास हो सकता है जो कि आपके 2 साल तक का हो सकता है, साथ ही साथ आपको फाइन भी किया जा सकता है या दोनों किया जा सकता है, ये दोनों चीजें ही की जा सकती है। So in case of any kind of contravention, contravene, contravention यानी कि कंट्रावीन अगर आप करते हैं, उल्लंघन करते हैं इस सेक्शन 126 आपका रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का, तो आपको 2 साल की सजा हो सकती है, दंड दिया जा सकता है, या दोनों का दोनों आपके पास हो सकता है। अब इलेक्शन मैटर जो शब्द आपने देखा था, इस इलेक्शन मैटर शब्द का मतलब क्या होता है, ये जो एक्सप्रेशन है इलेक्शन मैटर, ये होता क्या, what exactly this election matter is, इसका मतलब मींस एनी मैटर इंटेंडेड और calculated to influence और affect the result of an election is called election matter. यानी कि किसी प्रकार से अगर आप प्रभावित करने की कोशिश करते हैं इलेक्शन के, आ, के परिणाम को, चुनाव के परिणाम को, तो that is considered as election matter. यहां पर मैं जो शब्द दिया गया है इसका मतलब ये होता है इलेक्शन मैटर, ठीक है सब। चलिए, तो इतनी बातें आपने देख ली। तो आपको अब ये याद रखना है कि आप ये ध्यान रखिएगा कि जो आपके पास क्या है sir, representation of peoples act, ये आपको ध्यान में रखना है सर, ये आपको पढ़ना है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि आपके सिलेबस में रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 और 51 दोनों ही आपको पढ़ने हैं, 50 एंड 51 ये दोनों का दोनों आपको पढ़ना है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और 51 दोनों पढ़ना है। और इसकी जो धाराएं थी, अभी आपने देखा एक धारा आपने पढ़ा सेक्शन 126, तो ये सर ध्यान में रखिएगा, चुनाव का समय है तो आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अब आ जाइए हम लोग बात करते हैं अजान। अजान is also in news today, ठीक है ना। अभी आइए विवाद क्या हो गया इसके ऊपर मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा। अभी हुआ क्या है, कि बीएचयू के जो वाइस चांसलर हैं उन्होंने ये कहा है कि अजान सुबह जो आता है इसके वजह से हमारी नींद में, हमारी शांति में खलल पड़ता है, ठीक है ना। और इसके लिए उन्होंने अपने आवेदन को दिया है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, तो इसकी वजह से ये न्यूज फिर से हमारे सामने आ गया है। तो आइए देखते हैं कि अजान में है क्या। अजान is called morning prayer in Islamic faith, ठीक है ना। इस्लाम के अंदर देखेंगे जो मॉर्निंग प्रेयर आपका होता है that is called अजान। इस अजान के बारे में देखते हैं कि क्या कहा गया है। इलाहाबाद, सॉरी मैंने बीएचयू बोल दिया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, माफ कीजिएगा मैंने बीएचयू बोल दिया था, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर हैं संगीता श्रीवास्तव, ठीक है ना, उन्होंने क्या किया है कि एक नया जो है सो विवाद क्रिएट कर दिया है। वो क्या है कि उन्होंने क्या किया है कि प्रयागराज के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ये क्या है, ये लिखा है, ये पत्र लिखा है उन्होंने कि sleep is disturb due to loud अजान्स, ठीक है ना। ये जो लाउड अजान होता है इसकी वजह से उनकी नींद में खलल पड़ता है at the near by mosque, ठीक है, ये उन्होंने लिखा है, ठीक है। अब ये देखिए, ये आपका कंटेक्स्ट जा रहा है कि जो वाइस चांसलर हैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की संगीता श्रीवास्तव, उन्होंने प्रयागराज के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिखा है कि उनकी नींद खराब हो रही है due to loud अजान at the near by mosque, ठीक है, जो नियर बाई मॉस्क है उसकी वजह से उनकी नींद में खलल पड़ता है। In her letter, Vice Chancellor has also raised the issue of Sehri call, Sehri call during Ramzan at 4 a.m. from the mosque. She complains that the azan results in headache throughout the day, causing loss in work hours. ठीक है ना। आप देखेंगे कि उन्होंने ये भी क्या कहा है कि जो ये अजान चलता है उसकी वजह से सुबह में रिजल्ट होता है, उनके सर दर्द होता है और थ्रू आउट द डे आप देखेंगे कि उनका जो वर्क पूरे दिन भर उनके सर में दर्द होता रहता है, जो आवाज होती है उसकी वजह से, और इसकी वजह से जो वर्क आवर्स है ना उसमें लूजेस लॉसेस भी हो रहा है, इसमें लॉस भी आपको हो रहा है। इनका ये कहना है, यानी कि उनकी पूरी की पूरी शांति जो है वो भंग हो रही है, ठीक है ना। अब इसको लेकर के आप देखेंगे कि यहां पर मैं सुप्रीम कोर्ट का भी कुछ, ये हाई कोर्ट का भी एक जजमेंट है, ओपिनियन ऑफ जुडिशरी ओवर अजान, ठीक है ना। अब ये हुआ क्या है कि इलाहाबाद कोर्ट ने पिछले वर्ष मई के महीने में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि दैट वाइल द अजान यानी call to prayer may be essential, ये एक एसेंशियल हो सकता है an integral part of Islam, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है। Its recitation through loud speaker और other sound amplifying devices can not be said to be integral part of the religion, ठीक है ना। उन्होंने कहा कि अजान जो है यानी कि जो प्रेयर आपका होता है, call to prayer, that is allowed, that is no problem in that, ठीक है ना, is essential an integral part of Islam, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो आप लाउड स्पीकर का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना, या अदर साउंड एम्पलीफाइंग, एम्पलीफाइंग का मतलब बढ़ा करके आवाज को तेज करके जो आप प्रयोग करते हैं डिवाइसेस का, ठीक है, it cannot be, cannot be, cannot be, cannot be an integral part of the religion, ये आपका धर्म का अभिन्न हिस्सा नहीं हो सकता। Warranting protection of the fundamental right enshrined under article 25, ठीक है ना। अनुच्छेद 25, आप जानते हैं कि ये कहा गया है, जहां कहा गया है कि आपको अपने धर्म के आ, क्या है, अंतःकरण की स्वतंत्रता है और अपने धर्म के प्रचार और प्रसार का अधिकार भी दिया गया है। तो अनुच्छेद 25 आपके अधिकारों का उल्लंघन नहीं करता है, आपको कहता है कि हाँ आप अजान करें, लेकिन ऐसा ना करें जिससे कि उसकी आवाज बहुत तेज हो, बहुत दूर तक जाए और आसपास के रहने वाले जो लोग हैं उनकी ट्रैंक्विलिटी में, शांति में कोई खलल पड़े। अगर कोई सोना चाह रहा है या कोई जग रहा है तो वो उसको डिस्टर्ब किया इसके आप, that is an integral part, अजान is an integral part of the Islam, वो बहुत जरूरी है, एसेंशियल पार्ट हो सकता है। लेकिन आप साउंड अगर बढ़ा के करते हैं जिससे किसी के अन्य के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन अगर हो रहा है, that is not right. So आपका आर्टिकल 25 प्रोटेक्टेड है, आपको अजान पढ़ने की आजादी है, लेकिन आप दूसरे के फंडामेंटल राइट का उल्लंघन नहीं कर सकते। जैसा कि मैंने आर्टिकल 21 में बताया था, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, उसी के अंतर्गत एक मामला एक बार फिर से भी आया था, कुछ दिन पहले की बात ही है कि आर्टिकल 21 के अंतर्गत कि कोई भी व्यक्ति अगर आ रहा है तो उसके पास प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, इसके पास है कि मान लीजिए कि यहाँ दिल्ली जैसे शहर की एग्जाम्पल मैंने दिया था आपका कि रात भर यहाँ पर में जो है सो गाड़ियां चलती रहती हैं। मान लीजिए कोई कॉल सेंटर में काम करके आ रहा है, सुबह आ रहा है साढ़े तीन पौने चार बजे सोने के लिए जा रहा है, उसकी पहले नींद आ रही है, पता चला कि अजान बजना शुरू हो गया और उसकी नींद टूट गई, ठीक है। तो that is also against others fundamental right, ठीक है। सो आर्टिकल 25 इज प्रोटेक्टेड। आपके पास क्या है, इस्लाम का इंटीग्रल पार्ट है, एसेंशियल पार्ट है अजान करना, लेकिन इसमें जो है सो ऊंचे आवाज का प्रयोग करना या लाउड स्पीकर का प्रयोग करना या किसी प्रकार के एम्पलीफाइंग टूल का प्रयोग करना, that is not allowed, that could not be an essential part. ये बात हाईकोर्ट ने पिछले वर्ष मई के महीने में अपने एक जजमेंट में दिया था। So article 25 the concept which is even otherwise subject to public order, जो कि क्या है कि अगर आप इस तरीके से लाउड स्पीकर का प्रयोग करते हैं तो it can be restricted in, in, in the interest of public order, morality and health, and to health का मतलब नॉइज पॉल्यूशन, ठीक है ना, and to other provisions of the part 3 of the constitution. तो ये बातें हाईकोर्ट ने बिल्कुल क्लियर तरीके से पिछले ही वर्ष जो है उन्होंने ये बातें कही थी। मई के महीने में इलाहाबाद हाईकोर्ट का ये अपना एक जजमेंट रहा हुआ है, ठीक है। So opinion of judiciary on अजान, तो ये आप बात समझ पा रहे हैं, इन सारी चीजों को आप समझते हुए चलिए। Vice chancellor also referred this Allahabad high court judgment in a PIL. और ये जो संगीता श्रीवास्तव हैं, जिन्होंने वाइस चांसलर जो हैं, जिन्होंने डीएम के पास ये लेटर लिखा है, उन्होंने इस बात को कोट भी किया है कि पिछले वर्ष इलाहाबाद हाईकोर्ट का ये जजमेंट आया था, एक पीआईएल लगाया गया था, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसमें कि जो हाईकोर्ट ने, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपना ये जजमेंट दिया था और ये पीआईएल लगाया गया था filed by Ghazipur MP Afzal Ansari and two others के माध्यम से। गाजीपुर के जो सांसद हैं अफजल अंसारी और टू अदर्स, इन्होंने इसके लिए पीआईएल दायर किया था पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ठीक है। उसी रेस्पेक्ट में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ये बातें कही थी। अब आप होप कि आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। सो ये दूसरा पॉलिटिकल न्यूज था, that should be very clear in your mind sir. Next जो बातें हमें करनी है, जो नेक्स्ट पॉइंट है, आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। इंट्रूजन फ्रॉम नेबरिंग कंट्री, छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है बट पीटी के लिहाज से बड़ा महत्वपूर्ण है, ठीक है ना, पीटी के लिहाज से बड़ा महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे ये बॉर्डर का एक इलाका है, ये एक बॉर्डर का इलाका है, ये बांग्लादेश हो सकता है, ये इंडिया हो सकता है, ठीक है ना। तो दोनों देशों की सरहद की सीमाओं को यहां पर में फेंस किया गया, लेकिन इसके बावजूद भी लोग क्या करते हैं, बॉर्डर के आर पार हो जाते हैं, ठीक है। लोगों का चोरी छिपे जो है सो एक देश से दूसरे कंट्री में आना जाना हो जा रहा है, इंट्रूड कर जाते हैं, इंट्रूजन हो जा रहा है, इंट्रूजन फ्रॉम नेबरिंग कंट्रीज। यहाँ पे एक छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन जो आपको याद रखना है, जो हो सकता है कि एग्जामिनेशन में पूछ ले। तो पहले बताऊं कि इंडिया के जो लैंड बॉर्डर्स हैं उसमें आप देखेंगे कि कई जगहों पे डेजर्ट है, जैसे भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर के इलाके में, कई जगहों पे माउंटेन्स आपको देखेगा, जैसे नेपाल, नेपाल नहीं चाइना और इंडिया के बॉर्डर के इलाके में फॉरेस्ट दिखाई देंगे, रेवराइन टेरेन्स दिखाई देंगे, जैसे भारत और बांग्लादेश के बीच में। तो जितने भी विजिलेंट जो बॉर्डर गार्डिंग फोर्सेस हैं प्रिवेंट करते हैं efforts by infiltrators to exploit the vulnerable patches, ठीक है ना। अब ये जो है वल्नरेबल पैचेस हैं, अब मान लीजिए पहाड़ है, डेजर्ट है, माउंटेन्स है, आप देखेंगे साथ में खेती बाड़ी सारी कुछ चल रही है, एकदम कॉमन ग्राउंड चल रहा है वहां पर में। तो यहां पर मैं क्या करते हैं, जो भी बॉर्डर गार्डिंग फोर्सेस होते हैं वो प्रिवेंट करते हैं, रोकते हैं किसी प्रकार के इन्फिल्ट्रेशन को होने से, इन्फिल्ट्रेटर्स को कि अपने देश में आने से, to exploit the vulnerable patches, ठीक है ना। The number of cases of infiltration border wise reported during the last two years and current year up to January 2000 as under follows. तो आप देखेंगे कि जो नंबर ऑफ केसेस है ना इन्फिल्ट्रेशन का बॉर्डर वाइज अगर हम देखें, जैसे India China border, India Nepal border, India Bangladesh border, India China border etcetera, ठीक है। तो आप देखेंगे उसका दो साल का पिछले साल का रिपोर्ट आया है करंट ईयर में अप टू जनवरी 2021 तक का, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पीटी के लिए याद रखना है कि सबसे ज्यादा किस बॉर्डर्स के साथ इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है ना। तो आप जैसे ही आप आएंगे तो पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में हमेशा ये ऑप्शन अगर दे दिया तो आप इंडिया पाकिस्तान ध्यान में रखें, लेकिन ये इंडिया और पाकिस्तान नहीं है, सबसे ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर से हो रहा है, ठीक है ना। वैसे कुछ लोग ज्यादा होशियार होंगे तो सही कर देंगे, लेकिन थोड़ा मेरे जैसा कम दिमाग लगाएंगे तो इंडिया पाकिस्तान कर सकते हैं आप लोग। तो हम लोग थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं, ये थोड़ा सा है, ये बॉर्डर देखेंगे, number of cases of infiltration आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। ये आप देख पा रहे होंगे बॉर्डर है और वो number of cases of infiltration आपको देखने को मिल रहा है। अब आप ये देख पा रहे होंगे, ये आप देखेंगे यहाँ पर आपको क्लियर कट ये दिखाई दे रहा होगा, बिल्कुल क्लियर होगा आपके सामने कि ये इंडिया पाकिस्तान है और ये आपके पास इंडिया बांग्लादेश है, ठीक है ना। बाकी ये आपके पास इंडिया नेपाल है, भूटान म्यांमार और चाइना नीचे दिया गया, ठीक है ना। इसमें नील नील हो रहा है, इन सभी में कहीं से नहीं कोई इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है। इंडिया भूटान में कोई, भूटान के बॉर्डर पे कोई इन्फिल्ट्रेशन नहीं हो रहा है। इंडिया म्यांमार से भी अभी जो है सो इसका कोई रिपोर्ट नहीं दिया गया है, इंडो चाइना से भी कोई रिपोर्ट नहीं दिया गया, ठीक है। अब अगर बात करें तो इंडिया बांग्लादेश और ये इंडिया पाकिस्तान, तो ये देखेंगे कि सबसे ज्यादा यानी कि पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पे मात्र इकसठ इन्फिल्ट्रेशन दर्ज किया गया ऑफिशियली, जबकि आप देखेंगे इंडिया बांग्लादेश में ये सबसे ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन हुआ है दस सौ पैंतालीस, इट्स मोर देन वन थाउजेंड। तो ये आपको याद रखना है कि सबसे ज्यादा जो इन्फिल्ट्रेशन होता है वो इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर के थ्रू होता है। That is an important piece of information जो आपको याद रखना है। बस इतनी ही से छोटी सी बात है जो आपको याद रखना है। और इन्फिल्ट्रेशन का कारण आपने समझ लिया कि कई जगह हमारे यहाँ वल्नरेबल पैचेस हैं just because of natural I mean landscape like desert हो गया, माउंटेन्स हो गए, हमारे यहाँ फॉरेस्ट हो गया, एक कॉमन एग्रीकल्चर फील्ड्स हो जाते हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एटसेट्रा। तो सबसे ज्यादा जो number of cases of infiltration देखने को मिला है that is from Bangladesh, India Bangladesh से, ठीक है ना। हो गया सभी लोग मुझे। अब आ जाइए यूटिलाइजेशन ऑफ सीएसआर फंड। अभी कुछ दिन पहले भी सीएसआर फंड के बारे में न्यू रेगुलेशंस आए थे, उसको हम लोगों ने डिस्कस किया था। आज फिर से हमें बात करना है utilization of CSR fund, that is called corporate social responsibility, जो फंड होता है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। हालांकि कुछ बातें हमने पिछले क्लास में कही, कुछ बातें कही थी, कुछ बातें नहीं कही थी। वही कहना है यूटिलाइजेशन ऑफ सीएसआर फंड में, ये न्यूज में रहा हुआ है, कल के न्यूज में था, ठीक है ना। सो सीएसआर फंड हम देखते हैं, यानी कि आज के न्यूज़पेपर में आएगा ये। So utilization of USR CSR fund क्या है ये देखते हैं, बात करते हैं कि देखिए सर कि द अमाउंट, एक ऐसी राशि जो कि corporate social responsibility, corporate social responsibility is allocated and utilized by various company. जो एक सीएसआर के अंतर्गत जो फंड होता है उसको जो विभिन्न कंपनियां होती हैं वो उसको एलोकेट करती हैं, यूटिलाइज करती हैं in accordance with the board broad framework provided by the government under section 135 of Companies Act 9 2013 Act and Company CSR Policy Rules 2014 as amended from time to time। ठीक है, तो आप देखेंगे कि सीएसआर के बारे में जो फंड आप इकट्ठा करते हैं, जो एक जो यूटिलाइजेशन करते हैं, वो दोनों को दोनों के लिए जो कानूनी आधार है सीएसआर को क्रिएट करने के लिए और इसको खर्च करने के लिए, ये याद रखना है आपका कंपनी एक्ट 2013 का सेक्शन 135 है, दिस इज वन एक्ट, ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपके पास है कंपनीज यानी कि कंपनी सीएसआर पॉलिसी रूल्स 2014, इन दोनों के अधीन जो है आपके यहाँ सीएसआर का फंड को क्रिएट किया जाता है, इस फंड को एलोकेट किया जाता है, यूटिलाइज किया जाता है, right sirs and ma'ams. So that is again very important sirs and ma'ams, ठीक है। चलिए, the act inter alia stipulates that companies exceeding the threshold limits as specified in the Companies Act 2013 have to allocate at least 2% of their average net profit. ये फिगर हमेशा याद रखना है। पिछले क्लास में, पिछले current affairs में न्यूज़पेपर में 2% नहीं आया था कि सीएसआर का कितना परसेंट होता है, लेकिन मैंने आपको बताया था, यहां आपको याद रखना है कि जो कंपनीज एक्ट 2013 है वो ये कहता है कि आपके पास जो नेट एवरेज, जो एवरेज नेट प्रॉफिट होता है उसका 2% आपको सीएसआर के रूप में रखना चाहिए और खर्च करना चाहिए of the company made during the three immediate preceding financial years for CSR activity, ठीक है ना, immediately preceding financial years for CSR three, uh, जो है एक्टिविटीज, ठीक है ना। तो पिछले 2 वर्ष में जो आप 3 वर्ष में जो आपके पास जो नेट प्रॉफिट हुआ उसका 2% आपको निकाल करके सीएसआर के नाम पर में रखना है, दैट इज कॉल्ड आपका 2%, ठीक है ना, average of their average net profits of the company made during the, during the 3 immediately preceding financial years for CSR activities. So that is very important, sirs and ma'ams. ये पीस ऑफ इंफॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए। यूपीपीसीएस के एग्जामिनेशन में 2019 वाले पेपर में ये पूछा भी गया है, 2019 में, ठीक है ना, यूपीपीसीएस 2019 में यही सवाल पूछा भी गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए, the board of a company is empowered to plan, decide, execute, monitor CSR activities of the company. और जो कंपनी का जो बोर्ड होता है ना, कंपनी का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, वो इस बात के लिए एम्पावर्ड हैं कि कैसे प्लान करेंगे, डिसाइड करेंगे, एग्जीक्यूशन करेंगे एंड मॉनिटरिंग करेंगे जो सीएसआर एक्टिविटीज है ऑफ द कंपनी का, वो कैसे करेंगे, ठीक है ना। हालाँकि ये डेटा था, अब इस डेटा में ये भी आया हुआ था कि कौन सी कंपनी कितना करती है, लेकिन इतना डिटेल आपसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछेगा, इसलिए मैंने केवल ये डिसीजन मेकिंग और ये जो परसेंटेज है बस इतनी ही बातें मैंने बताई, और दूसरा जो लीगल एस्पेक्ट है वो भी हमने आपको बता दिया, ठीक है ना। चलिए इतनी बातें हो गई। अब देखिए होता क्या, schedule 7 of the company act है, जो कंपनी एक्ट है 2013 का, जिसका शेड्यूल 7 है, indicate that activities can be undertaken by the companies which inter, inter alia include healthcare हो सकता है, एजुकेशन हो सकता है, रूरल डेवलपमेंट हो सकता है, प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, एटसेट्रा। तो ये जो शेड्यूल 7 है ऑफ द कंपनी एक्ट, ठीक है ना, इसी में बताया गया कि सीएसआर की एक्टिविटी आपके लिए क्या-क्या हो सकती है, जैसे हेल्थ केयर हो सकता है, एजुकेशन हो सकता है, रूरल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, etcetera. Further, the first provision to section 135 clause 5 of the act provides that company shall give preference to local area and the area around it where it operates. तो ये सीएसआर के बारे में छोटी सी जानकारी है कि जिस क्षेत्र में जो है सो, आ, कंपनी एस्टैब्लिश है, तो ये एक जिम्मेदारी है, एक तरीके से आप कहें कि ये सेक्शन 135 जो है क्लॉज 5 ऑफ द एक्ट यानी कंपनी एक्ट के अंदर ये प्रावधान किया गया है कि जिस इलाके में कंपनी है उसके लोकल एरिया डेवलपमेंट करने का वो काम प्रायोरिटी बेसिस पे करेगी, ठीक है ना। So company shall give preference to local area and areas around it where it operates, ठीक है ना। प्रेफरेंस है, ऐसा नहीं है कि आपको कंपल्सरीली आपको केवल और केवल इन्हीं इलाके में काम करना है। जैसे मान लेते हैं कि टाटा स्टील है, तो टाटा स्टील अपने आसपास के क्षेत्र में मान लेते हैं कि केवल डेवलपमेंट का काम नहीं करेगी, वो बाहर भी कर सकती है, लेकिन जो प्रायोरिटी बेसिस पे वो आसपास जमशेदपुर के इलाके में वो क्या करेगी, वो वहाँ पर में काम करना शुरू करेगी, ठीक है ना, वो डेवलपमेंट का काम करेगी। तो सीएसआर में ये बातें कही गई हैं। तो ये जितने भी लीगल प्रोविजंस हैं उसको आपको याद रखना है। Section 135 clause 5 of the act provides that the company shall give preference to local areas and the areas around it where it operates, ठीक है ना। So that is quite important sirs and ma'ams, ठीक है। चलिए इतनी बातें हो गई हमारी। अब आइए देखते हैं पर कैपिटा स्टील कंजम्पशंस के बारे में हमें बात करना है। That is again important piece of information, ठीक है ना। ज्योग्राफी में, इकोनॉमिक ज्योग्राफी में ये आपसे पूछा भी जाता है। पहली बात तो ये याद रखिएगा कि जो स्टील है वो डी रेगुलेटेड सेक्टर है, डी रेगुलेटेड सेक्टर है, आपने इकोनॉमी में पढ़ा भी होगा। And the decision regarding setting up of production capacity of any steel grades are taken by individual, by an individual company based on techno economic considerations, ठीक है। इतनी बातें हो गई, ये बातें आपने देखी सर्स एंड मैम्स, ठीक है। सो ये हो गया। अब आइए जो per capita consumption of finished steel for the year 2019-20 था भारत के अंतर्गत, पर कैपिटा कंजम्पशन जो स्टील का 2019-20 में था, ठीक है ना, वो कितना था फिनिश स्टील का, वो था चौहत्तर दशमलव सात केजी में, ठीक है ना। और यहीं पर मैं अगर बात करें जो वर्ल्ड एवरेज है, वर्ल्ड एवरेज है द सेम पीरियड में ये दो सौ उनतीस केजी का है, यानी कि हमारे यहाँ बहुत कम है, करीब चार गुना जो है ज्यादा वर्ल्ड एवरेज है हमसे, ठीक है ना। आप देखेंगे कि इंडिया का जो एवरेज है चौहत्तर पॉइंट सेवन केजी का है, जबकि वर्ल्ड एवरेज टू टू ट्वेंटी नाइन केजी का है during the same period as per the data release by World Steel Association. छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिक है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आपको याद रखना चाहिए सर, दैट ये इंडिया में पर कैपिटा जो कंजम्पशन है फिनिश स्टील का वो कितना है, तो वो है चौहत्तर दशमलव सात केजी का, जबकि इन सेम पीरियड में अगर आप देखेंगे तो वर्ल्ड एवरेज है वो दो सौ उनतीस केजी का है, ये याद रखना है, ठीक है ना। ऐसा रिपोर्ट जारी किया गया है वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के माध्यम से। तो ये सर ये क्रूड प्रीलिम्स के फैक्ट्स हैं, इसको याद रख सकते हैं। दूसरा, ज्योग्राफी में अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन में आए तो इसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना, कर सकते हैं कि पोटेंशियल हमारे पास है, हम डेवलप कर सकते हैं स्टील इंडस्ट्री को लेकर के, जो कि एक कोर इंडस्ट्री के, के रूप में काम करता है, ठीक है ना। आप देखेंगे जबकि वर्ल्ड एवरेज दो सौ उनतीस केजी का है, लेकिन इंडिया में ये चौहत्तर पॉइंट सेवन केजी का है। तो आप यहां से हाईलाइट करके मेंस में दिखा सकते हैं कि इंडिया में अभी भी चार गुना ज्यादा करने का पोटेंशियल है if we compare it to the world average, ठीक है ना। तो इस डेटा का प्रयोग आप वहां पर में स्टील इंडस्ट्री के ग्रोथ एंड डेवलप वाले पार्ट में, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से अगर सवाल पूछ लिया जाता है तो आप वहां पर इस डेटा का प्रयोग कर सकते हैं कि वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन ने ऐसी ऐसी बातें कही जहां का इंडिया में जो per capita finished good furnace जो स्टील फिनिश्ड, अ, स्टील है उसका जो है तो आपका क्या है कंजम्पशन चौहत्तर पॉइंट सेवन केजी का है, जबकि एट द सेम पीरियड ये वर्ल्ड लेवल पे देखें तो दो सौ उनतीस केजी का है। तो आप इसको डेटा को वहां भी मेंस के राइटिंग में भी करते हैं। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में स्टील आपने देखा भी इस बार भी आपका आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री जो आ, बारे में पूछा गया, पिछले बार मैंने आपसे पढ़ाया भी था जूट इंडस्ट्री को लेकर के, वेबर की थ्योरी को लेकर, इंडस्ट्रियल लोकेशन थ्योरी, तो इस बार के मेंस एग्जामिनेशन में भी आया था वो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री को लेकर के ही। तो इंडिया में जो था कि मार्केट ओरिएंटेड क्यों है, तो यहां पर भी आप देख सकते हैं ये भी फैक्ट्स आपके लिए चल सकता है कि potential of iron and steel industry जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की तारीख में भी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, ठीक है सर एंड मैम। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बात करें। The steps taken by the government to encourage the domestic steel makers and to enhance the per capita consumption are as following. अब सीधा सवाल ही बन सकता है कि सरकार के द्वारा क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं कि भारत में जो घरेलू स्टील मेकिंग है उसको क्या कर किया जाए, प्रोत्साहित किया जाए। सीधा एक सवाल ही बनता है कि क्या-क्या सरकारी प्रयास किया जा रहे हैं to encourage the domestic steel makers and to enhance the per capita consumption, वो क्या-क्या हो रहा है। तो ये पूरी की पूरी बात है, ये गवर्नमेंट डेटा ही है आपके पास, जो गवर्नमेंट डेटा मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, तो आपको इनको याद रखना है कि what are the efforts taken by the government to encourage domestic steel making in India, right, and to improve per capita, per capita जो स्टील कंजम्पशन है उसके लिए। So these are the data. अब देखते हैं कि जो हमारे पास नेशनल स्टील पॉलिसी है 2017, ठीक है ना, एक इसमें है नेशनल स्टील पॉलिसी 2017।
इसमें नोटिफाई किया गया कि 8 मई 2017 तक domestically meeting the entire demand of the steel and high grade automotive steel, electrical steel, special steel and alloy for strategic appliances. It also aims to increase the per capita consumption steel to 160 kg by 2030-31। अब देखिए, अब सीधा यहां से सवाल है प्रीलिम्स के लिए भी कि नेशनल स्टील पॉलिसी 2017 के अनुसार कि 160 केजी तक आपको क्या करना है, 2030-31 तक में जो पर कैपिटा कंजम्पशन है स्टील का उसको आपको बढ़ाना है। यानी कि सरकार खुद भी इस तरफ गंभीर है कि किस तरीके से जो पर कैपिटा फिनिश स्टील का जो कंजम्पशन हो वो बढ़े। तो 2030-31 तक रखा गया है कि वर्तमान में जो चौहत्तर दशमलव सात केजी का है उसको बढ़ा करके 160 केजी किया जाए, ठीक है। और इसके लिए नोटिफिकेशन दिया गया है और बताया गया कि डोमेस्टिक की जितनी भी डिमांड है स्टील की किसी भी प्रकार की, चाहे हाई ग्रेड ऑटोमोटिव स्टील हो, इलेक्ट्रिकल स्टील हो, स्पेशल स्टील हो, एलॉय हो, किसी के लिए भी इन सभी को आपको इंप्रूव करना है, इसको बढ़ाना है, ठीक है। दूसरा क्या है कि डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड आयरन और स्टील जो प्रोडक्ट्स हैं policy encourage production and consumption of domestically produced steel. अब ये जो है आपके पास DMISP पॉलिसी जो है वो क्या करता है, देश के अंतर्गत प्रोडक्शन करेगा and consumption of domestically produced steel को, ठीक है। ये भी प्रयास सरकार के द्वारा जारी किया जा रहा है कि किसी तरीके से जो आपका कंजम्पशन है उसको इंप्रूव किया जा सके। उसका देखेंगे issuance of steel and steel quality products quality control order for compulsory BIS certification for 145 iron and steel products in order to ensure that quality of steel being manufactured by domestic producers, ठीक है ना। तो अभी आप देखेंगे कि हमारे यहाँ क्वालिटी स्टील प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, क्वालिटी स्टील प्रोडक्शन हो रही है, क्वालिटी स्टील प्रोडक्शन हो रही है, ठीक है ना, being manufactured by domestic producers और इंपोर्ट, इसके लिए आपके बीआईएस सर्टिफिकेशन भी जारी किया जा रहा है as per the Indian standards, ठीक है ना। इसके लिए बीआईएस सर्टिफिकेशन भी जारी किया जा रहा है 145 कंट्रीज जो है डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज से अधिक को लेकर के। Inclusion of speciality steel under the production link incentives, ठीक है ना। अब क्या है कि स्पेशलिटी स्टील के प्रोडक्शन के लिए इसे पीआईएल के माध्यम से जोड़ दिया गया, that is called production linked incentive, यानी कि आप प्रोडक्शन करेंगे उस हिसाब से सरकार आपको कई प्रकार का इंसेंटिव देती है, टैक्स बेनिफिट देती है, ठीक है, etcetera. Scheme recently announced by the government to help attract capital investment, जिसकी वजह से इस इंडस्ट्री में कैपिटल इन्वेस्टमेंट हो सके, पूंजी निवेश हो सके, and production of the speciality steel in the country. So these are the efforts that the government of India is taking. आप देखेंगे ऐसे प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं, चाहे आप स्टेट पीसीएस में जाएं या आप किसी और एग्जामिनेशन में यूपीएससी में आए, तो आप देखेंगे कि सरकारी प्रयासों के बारे में बोला जाता है कि पर्टिकुलर इंडस्ट्री के लिए सरकारी प्रयास क्या क्या किए जा रहे हैं, आपने देखा होगा। तो यहाँ पर आयरन स्टील आपके लिए हमेशा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपसे कहा कि पिछले वर्ष भी हमने फोकस की क्लास में आपको पढ़ाया था आयरन स्टील को लेकर के, तो वहां पर मैं वेवेरियन थ्योरी पूछ लिया कि मार्केट ओरिएंटेड क्यों है, जिसका एग्जांपल मैंने जब एक्सप्लेन किया था मैंने आंसर्स को तो मैंने वहां बताया भी था। इसी तरीके से आयरन स्टील बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर पूरा फोकस भी है, तो आपसे सरकारी प्रयास पूछे जा सकते हैं या इससे संबंधित कोई भी प्रीलिम्स का सवाल अगर बन जाए तो वो भी आपसे एग्जामिनेशन में निकाल के चला जाता है। देखिए हमेशा मैं ये कहूंगा कि हमें आदत ये होती है कि हम हमेशा हल्की हल्की चीजों को पढ़ना चाहते हैं, लेकिन जो चीजें पूछे जाने के पोटेंशियल्स होती है उसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं। हमें इग्नोर नहीं करना है। जब आप न्यूज पढ़ेंगे ना तो इतने न्यूज़पेपर में बस आपको इतनी ही बातें याद रखनी पड़ेगी कि हाँ ये सारी चीजें हमारे काम की हैं, हमें ऐसे ही पढ़ना है। अब आपको मैंने ये कहा कि ज्योग्राफी के इंडस्ट्री के सेक्शन से जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, जो आप देखेंगे ज्योग्राफी की किताब में भी आयरन एंड स्टील पे पूरा का पूरा चैप्टर डेडिकेटेड है, आपको पढ़ना भी पड़ता है, ठीक है ना। तो आपको इन सब चीजों से आपको जोड़ के पूछा सकता है कि what are the government initiative, तो आपको ये सारी चीजें लिखनी पड़ेंगी। Sirs and ma'ams, steel scrap recycling policy 2019 हमारे पास है, तो इस टाइप की कोई भी पॉलिसी अगर आती है तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। इसमें कहा गया कि जो स्टील स्क्रैप रिसाइकलिंग पॉलिसी है इसमें यह कहा गया कि हमें एनवायरमेंटली साउंड मैनेजमेंट सिस्टम को क्रिएट करना होगा, ठीक है ना, यानी कि पर्यावरण का क्षति ना हो इसके लिए एक ऐसा प्रबंधन का तंत्र यहां स्थापित करना होगा जो इनकरेज करे, इस बात के लिए प्रोत्साहित करे processing and cycling of ferrous scraps, ठीक है ना। तो आपने देखा होगा बहुत सारे जो आयरन वगैरह होते हैं, स्क्रैप्स होते हैं, उन सभी की प्रोसेसिंग तरीके से हो सके जिसकी वजह से एनवायरमेंट पे इसका इंपैक्ट एडवर्स ना पड़े, ये भी ध्यान में रखना है। और इसी के लिए स्टील स्क्रैप रिसाइकलिंग पॉलिसी 2019 को लाया गया। याद रख लीजिए, इन पॉइंट्स को नोट कर लीजिए कि कभी भी आयरन स्टील के पोटेंशियल के बारे में या सरकारी प्रयास के बारे में तो इनमें से पॉइंट्स निकाल के आपको डाल देना है। इसको लिख लीजिए पॉइंट हुबहू करके, पीडीएफ आपके पास जाएगा ही जाएगा, इसको डेफिनेटली ज्वाइन लिख लीजिएगा। सो दो organize and scientific metal scrapping metal scrapping centers across India to minimize dependency on the import, ठीक है, ताकि हमारी निर्भरता जो है इंपोर्ट पर में ऑफ स्क्रैप जो है आयरन को लेकर के वो कम हो जाए, and make India self sufficient in scrap availability, और भारत को सेल्फ सफिशिएंट बनाया जा सके स्क्रैप अवेलेबिलिटी में। अब ये जो स्क्रैप आ रहा है ना, इसकी वजह से आयरन स्टील जो है वो मार्केट ओरिएंटेड आजकल हो गया। आपने देखा पहले क्या होता था कि पहले कॉस्ट इफेक्टिव, क्योंकि ये क्या होता है वेट लूजिंग इंडस्ट्री होता था कि आयरन ओर आप लेकर के आ, आ, लेके चले गए, ठीक है ना, उसके बाद जो है सो आप क्या नहीं वेट गेनिंग होता है, ठीक है, तो आप लेके चले गए, आप मार्केट के पास ले गए या जहां पर क्या वो मिला, क्या कहते हैं आप लेबर मिला, वहां लेके चले जाते हैं आयरन स्टील इंडस्ट्री को। लेकिन आप देखेंगे कि ये जो स्क्रैप की अवेलेबिलिटी है इंडिया में बहुत ज्यादा बढ़ गई है, इसलिए एक नया ट्रेंड आपको आयरन स्टील इंडस्ट्री में देखने को मिला है, जो इस बार के यूपीएससी के मेंस के एग्जामिनेशन में था, वो स्क्रैप जहां अवेलेबल हो रहा है वहां पर इसको कंपनी को एलोकेट किया जा रहा है। तो अब जो है ये मार्केट के नहीं बल्कि रॉ मटेरियल जो मार्केट में जो है ये ओरिएंट होता चला जाए, जहां पर स्क्रैप आपके पास अवेलेबल अवेलेबल है। With an aim to promote six rupees principle of reduce, six जो आर प्रिंसिपल है, reduce, reuse, recycle, recover, redesign and remanufacture. ये this is called six R formula, six R formula, ठीक है ना। सिक्स आर जो प्रिंसिपल्स हैं इसको लेकर के रिड्यूस करना है, रीयूज करना है, रिसाइकल करना है, रिकवर करना है, रिडिजाइन करना है एंड रीमैन्युफैक्चर करना है। This is the concept of six R policy with स्क्रैप, स्टील स्क्रैप के साथ, ठीक है सर एंड मैम्स। चलिए इतनी बातें हो गई, that was a great information, ठीक है। सो पीटी और मेंस के लिहाज से आपको पढ़ना पड़ेगा, सर को दर्द नहीं करवाना है, that is very very important. अगर आपने इतनी बारीकियों के साथ अगर नहीं पढ़ना शुरू किया तो मैं मानता हूं कि आपको फिर दिक्कत आ सकती है। आपको समझना पड़ेगा कि हर कोई बोलता है कि कभी current affairs पढ़ना चाहिए, लेकिन कैसे पढ़ना चाहिए? क्या केवल हल्की हल्की चीजों को पढ़ करके आपका काम हो जाएगा? नहीं सर, आपके यूपीएससी के एग्जामिनेशन में जो चीजें रिक्वायर्ड है ये आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पता होना चाहिए, तभी आप इन चीजों को कर पाएंगे। अब ये न्यूक्लियर मेडिसिन है, यहां आपका फिर सर दर्द करने वाला है, क्योंकि इसमें वो मेडिसिन आएंगे, वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स आएंगे जो आप सुनते नहीं, कभी यूज नहीं करते, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए भी याद रखना होगा, पीटी के लिए भी याद रखना होगा, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में, प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन में साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी आता है। हमने न्यूक्लियर मेडिसिन के बारे में बात करना है, ठीक है। चलिए अब आ जाइए, आइए हम लोग बात करें न्यूक्लियर मेडिसिन के बारे में। देखिए क्या है कि भारत में जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है, ठीक है ना, atomic energy, department of atomic energy है सर। अब ये जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है ना, ये प्लान कर रहा है sharing of one of its facilities partially with private agencies for weekly production of column chromatography generator productions के लिए। अभी ये बात हो रही है कि अभी तक हम देखें क्या कि हमारे यहाँ जो <clears throat> आई मीन जो प्रोडक्शन हो रहा है, आ, जो है कॉलम क्रोमेटोग्राफी का जनरेटर प्रोडक्शंस का, वो अभी तक पब्लिक सेक्टर में है। तो अब सरकार ये प्लान कर रही है कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी जो है वो अपनी कुछ जिम्मेदारियां प्राइवेट सेक्टर के साथ भी, प्राइवेट एजेंसियों के बीच शेयर कर लें, जिसमें वीकली आधार पर में, साप्ताहिक आधार पर में जो कॉलम क्रोमेटोग्राफी जनरेटर प्रोडक्शन हो रहा है वो वीकली बेसिस पर में प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा या एजेंसीज के द्वारा भी करवाया जा सके। अब ये है क्या, आइए इसके बारे में डिटेल करते हैं। अभी दरअसल क्या हुआ था कि लोकसभा, आप जानते हैं कि भी हमारे यहाँ बजट सत्र चल रहा है, तो अक्सर पॉलिटी के जो क्वेश्चन है अभी लोकसभा के सवालों को लेकर के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। एक रिटर्न रिप्लाई अभी आया था लोकसभा में येस्टरडे, ये टुडे नहीं येस्टरडे, ठीक है ना। Union minister of state independent charge है एटॉमिक एनर्जी एंड स्पेस के जितेंद्र सिंह, डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके पास कई पोर्टफोलियो है, एमओएस हैं कई जगहों के, कई मंत्रालय में। तो इन्होंने written reply to a question in the Lok Sabha today दिया था, ठीक है ना। The technology for the production of import important radio pharmaceuticals, ये जो रेडियो फार्मास्यूटिकल्स है ना, ये कैंसर जैसी बीमारियों के लिए बड़ा ही उपयोगी सिद्ध होते हैं। आप जानते हैं कि कई प्रकार थेरापी दिया जाता है, तो रेडियो फार्मास्यूटिकल्स के लिए उन्होंने कहा कि the technology for the production of important radio pharmaceuticals, जिसमें आप देखेंगे कि like 18 F F D B for various cancer imaging and 18 F N F for bone cancer imaging. अब ये आपको क्या करना है, याद रखना है कि आपसे सीधे पूछेगा कि ये जो रेडियो फार्मास्यूटिकल है ये किसके लिए यूज किया जाता है, तो that is use for cancer imaging के लिए। सिंपल सा चीज आपको ये याद रखना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ज्यादा अपने दिमाग को तकलीफ भी नहीं देना है, ठीक है। फिर आपसे पूछा यहीं पर 18F है, यहां भी 18F है, लेकिन ये FDB है, that is for cancer imaging. और जो 18F और एनएफ है ये बोन कैंसर के इमेजिंग के लिए, that is called bone cancer imaging, is available through the technology transfer, ठीक है। ये भारत में अभी उपलब्ध है। तो खैर हमें इतना दिमाग नहीं लगाना है, बस इसमें ये याद रखना है कि ये जो रेडियो फार्मास्यूटिकल्स हैं जैसे कि 18F FDB ये कैंसर इमेजिंग के लिए है और 18F NAF जो है वो बोन कैंसर के इमेजिंग के लिए, पीटी के लिए काम हमारा हो गया, दैट्स इट। इतनी बातें आपने समझ ली। तो ये इसका प्रोडक्शन हमारे यहाँ अभी ऑलरेडी अवेलेबल है थ्रू टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, यानी कि बाहर से हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हुआ गया है, तो हम ये इन सब चीजों को रेडियो फार्मास्यूटिकल्स को बनाते हैं, जिसकी वजह से कैंसर इमेजिंग एंड जो बोन कैंसर इमेजिंग है that is possible in India, ठीक है। लेकिन आपको बस इस रेडियो फार्मास्यूटिकल्स के बारे में याद रखना है कि ये क्या काम करता है और ये जो है 18F NAF है ये क्या काम करता है। ये दो चीजें आपके पास याद पता होनी चाहिए। तो आपके काम की ये दो बातें होंगी। मैंने आपसे बताया ना कि आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, लेकिन कैसे पढ़ना है, क्या निकालना है, वो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होता है, ठीक है सर्स एंड मैम्स। चलिए तो इतनी बातें हो गई, आगे देखते हैं गवर्नमेंट का फ्यूचर प्लान क्या है। गवर्नमेंट का फ्यूचर प्लान क्या है रेडियो फार्मास्यूटिकल्स को लेकर के, इसके बारे में बात करते हैं। अभी गवर्नमेंट का यह है कि भारत को सेल्फ रिलायंट बनाना है, ठीक है ना, रेडियो फार्मास्यूटिकल्स के अंदर सीधा मतलब ये कंसेप्ट यही है। इसके लिए क्या किया गया है कि research reactor dedicated to medical isotope production is envisaged to be executed under public private partnership. इसके लिए हमें रिसर्च रिएक्टर को क्या करना है, क्रिएट करना है। किसके लिए? आइसोटोप प्रोडक्शन के लिए, मेडिकल आइसोटोप प्रोडक्शन के लिए, मेडिकल आइसोटोप प्रोडक्शन के लिए। और इसके लिए private partnership, public private partnership इसको प्रेफर किया जा रहा है, ठीक है ना। So a research reactor dedicated to medical isotope production is envisaged to be executed under the public private partnership, right. तो एक प्रयास सरकार का ये चलने वाला है कि सरकार यहाँ पे क्या करने वाली है, इन सारी चीजों को सो ये करने वाली है, राइट सर एंड मैम्स। चलिए अब इतनी बातें हो गई, अब आइए आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं और क्या बातें हैं सर, इसको भी देख लेते हैं। अब देखिए दूसरा क्या है कि in this partnership government through the department of atomic energy, जो डीएई है, plans to extend support to the investors, ठीक है ना, plans to extend support to investors for processing production of radioisotopes and radiopharmaceuticals, both for diagnosis and therapy of cancer as well as functional evaluation of organs, ठीक है ना। इन सभी के लिए इन्वेस्टर्स को क्या करेगी, सपोर्ट भी करने वाली है, ठीक है ना, ताकि वो इसके लिए डेवलपमेंट का काम करे। प्रेजेंट सिनेरियो क्या है हमारे यहाँ न्यूक्लियर मेडिसिन में भारत के अंतर्गत, ये भी थोड़ा बात कर लेते हैं। तो वर्तमान में हम देखेंगे कि at present as a part of Atmanirbhar Bharat कुछ इनिशिएटिव डीएई के द्वारा यानी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के द्वारा लिया गया है, ठीक है ना। वो क्या है वो देखते हैं कि क्या-क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं। तो इसमें देखेंगे 30 MEV that is called medical cyclotron at variable energy cyclotron है ये, ठीक है ना, ये बात समझ पा रहे हैं। 30 MEV that is called medical cyclotron at variable energy cyclotron centres VECC Kolkata, ये ऑपरेशनल है, जहां पर में रेगुलर कमर्शियल प्रोडक्शन हो रहा है एंड डिलीवरी हो रहा है किसका, रेडियो फार्मास्यूटिकल्स का, like FDG, FDG that is called 18F, sodium fluoride जो आपने देखा कि बोन के लिए था, बोन कैंसर के लिए, ये कैंसर के लिए था एफडीजी 18F, ठीक है ना। ये डेवलप किया जा रहा है किसके द्वारा, वीईसीसी, जो कि कहां है, कोलकाता में, that is called Variable energy cyclotron centre that is in Kolkata. ये सेंटर्स भी आपको याद रखना है, ठीक है। और ये किसके माध्यम से किया जा रहा है? तो ब्रिट के माध्यम से किया जा रहा है। ब्रिट क्या है? What is this BRIT? तो ये board of radiation and isotope technology है, जिसका हेडक्वार्टर का है नवी मुंबई में है, ठीक है ना। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये भी अभी मैं डिटेल बता दूंगा कि व्हाट इज ब्रिट, ब्रिट क्या करती है, कहां इसका हेडक्वार्टर, नवी मुंबई में, अभी बताऊंगा ये भी, ठीक है। तो आपने पहला देख लिया कि हमारे यहाँ थर्टी एमईवी मेडिकल साइक्लोट्रॉन्स हैं at variable energy cyclotron centre that is called VECC, that is called Kolkata में है, ऑपरेशनल है, यहां पर ये काम किया जा रहा है। This is one thing. Second thing क्या है कि जो प्रोडक्शन ऑफ गैलियम 68 है, ठीक है ना, 68 गैलियम है, या हम बात करें 67 गैलियम है, या थैलियम जो है 201 है हमारे पास, जो बेस्ड फार्मास्यूटिकल्स है have been done at medical cyclotron facility VEC at Kolkata. तो ये मेडिसिन हमारे यहाँ रेडियो फार्मास्यूटिकल्स है और ये सारे के सारे मेडिसिन पर्टिकुलरली आप देखेंगे कैंसर के क्योर के लिए किया जाता है, right sirs and ma'ams. So that is very important, ऐसे याद रखना है। फिर जो है गैलियम 67 एंड जो आपके पास देखेंगे जो थैलियम है आपका 201 है, based radio pharmaceuticals were hitherto imported, और इसके बावजूद भी हमारे इसके जहां संख्या कम है तो हमें गैलियम 687 और थैलियम जो 201 है इसे हमें इंपोर्ट भी करना पड़ रहा है, इन सभी को हमें इंपोर्ट भी करना पड़ रहा है, ठीक है। अभी क्या है कि ब्रिट जो है, BRIT has taken two projects, BRIT जो है अभी क्या है दो प्रोजेक्ट्स को अभी अपने पास लिया है, has taken up two projects. पहला है advanced facility for radio pharmaceuticals production के लिए that is called AFRP, दूसरा है fission moly project that is called MFP for production of medical isotopes in large scale under AFPRP projects, ARP projects. BRIT is augmenting जो आपके पास I one thirty one जो कैप्सूल प्रोडक्शन है एंड आई जो है जो one thirty one M M I B G production है for diagnostic and therapeutic application for cancer treatment, ठीक है ना, ये किया गया है, ठीक है, इसका यूज किया जा रहा है सर्स एंड मैम्स, ठीक है। अब ब्रिट है क्या, तो ब्रिट के बारे में पहले जान लेते हैं व्हाट एग्जैक्टली ब्रिट इज। तो ब्रिट देख लीजिए सर, ये जो ब्रिट है ये एक इंडिपेंडेंट यूनिट है, this is called what, independent unit, department of atomic energy का है, department of atomic energy DAE के अंतर्गत था, which provides products and services based on radiation and isotopes, ठीक है ना, for application in healthcare, agriculture, research and industry, ठीक है ना। ये इसके लिए रेडिएशन एंड आइसोटोप्स का क्रिएट करता है एप्लीकेशन को हेल्थ केयर में, एग्रीकल्चर रिसर्च में एंड इंडस्ट्री में, ठीक है ना। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नवी मुंबई में, ये याद रखना है आपके पास, ये भी ब्रिट का जो headquarter that is in Navi Mumbai. इतनी बातें आप समझ पा रहे हैं, इतनी बातों को ध्यान में रखना है सर्स एंड मैम्स, ठीक है। अब आइए, ये न्यूक्लियर मेडिसिन क्या होता है, ये क्या है न्यूक्लियर मेडिसिन हमारे पास है क्या। जो न्यूक्लियर मेडिसिन है ना, ये मेडिकल है speciality that uses radioactive tracers that is called radiopharmaceuticals, ठीक है ना, to assess bodily functions and diagnose and treat diseases. So this is your nuclear medicine. ये आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ना भी है, व्हाट इज न्यूक्लियर मेडिसिन ये पढ़ना भी है, आपसे पूछा जाता है व्हाट इज कॉल्ड न्यूक्लियर मेडिसिन। तो आपको ये याद रखना है कि जो मेडिसिन है, nuclear medicine is a medicine Speciality that radioactive tracers है टू असेस बॉडीली, यानी कि बॉडी ठीक से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, डायग्नोज करना है कोई बीमारी है नहीं, और अगर कोई बीमारी है तो उसको ट्रीट करना भी सो न्यूक्लियर मेडिसिन का ऑब्जेक्टिव है। So this is a well defined definition of nuclear medicine, ठीक है ना। फिर आप अगर आपसे पूछ ले मेंस में लिख ले साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कि, आ, write 150 words over nuclear medicine, तो न्यूक्लियर मेडिसिन क्या है, कौन कौन सी संस्था इंडिया में है, कौन कौन सा जो है, आ, जो रेडियो फार्मास्यूटिकल्स है जो इंडिया में बनाया जा रहा है, दैट इज कॉल्ड आपका रेडियो एक्टिव ट्रेसेस, ये हमने आपको बता दिया। किन चीजों का अभी भी हम जो है सो इंपोर्ट कर रहे हैं, अभी सरकार आत्मनिर्भर भारत के प्रयास में क्या-क्या कर रही है, ये तमाम बातें आप लिख भी आएंगे तो पूरा का पूरा 150 से लेकर के 250 वर्ड्स तक आप न्यूक्लियर मेडिसिन के ऊपर भी इंडिया के प्रेजेंट सिनेरियो के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसके एप्लीकेशंस के बारे में लिख सकते हैं। कैंसर क्योर आपने देखा कि बहुत सारे एग्जांपल आपने दे दिए, बोन जो है कैंसर है उसके डायग्नोसिस में, उसके, आ, डायग्नोसिस में कर दिया आपने, क्योर में कर दिया। So this is a good example, so it's a very good article जो कि आपके किसके लिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इतनी बातों को ध्यान में रखेंगे सर, ठीक है ना। ठीक है सर एंड मैम्स, चलिए इतनी बातें हो गई, तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा सर, अगर नहीं याद रखेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। अब देखिए यहां पर एक चीज और भी है कि अब ये रेडियो फार्मास्यूटिकल्स की बात हो गई तो स्पेशली डिजाइन यहाँ पर कैमरा, ठीक है ना, जो डॉक्टर को इस बात के लिए अलाउ करते हैं, डॉक्टर को सुविधा देते हैं कि वो ट्रैक कर सकें जो path of these radioactive tracers, जो रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स हैं उसको दे करके डॉक्टर्स को इस बात के लिए क्या है आजादी मिल जाती है कि इनके पाथ को ट्रेस कर सकें। और इसके लिए हमारे पास दो मेथड्स हैं, that is called S E S P E C T और दूसरा है P E T. S P E C T क्या है, सिंगल फोटोन जो एमिशन कंप्यूटर टोमोग्राफी है, एंड पॉजिट्रॉन जो है पॉजिट्रॉन जो एमिशन टोमोग्राफी है PET. Scans are the two most common imaging modalities in nuclear medicine. ये आपने देख लिया, यहाँ पे एस ई पी सी टी हो गया एंड पीईटी हो गया, that is called positron emission tomography, ये आपको देखने को मिल रहा है sir. So these are the things. अब नेक्स्ट आ जाइए, हम लोग बात करते हैं applicability of anti defection law for nominated members, ठीक है ना। Applicable anti defection law for nominated members, mind it, so this is about nominated members, anti defection law. अभी देखिए क्या है कि एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में थोड़े से जानकारी मैं दे दूं आपको कि जो है बावनवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1985 में हमारे यहाँ 10वीं अनुसूची जोड़ी गई थी जो एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात करती है। ग्राउंड्स फॉर डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में मेंशन करें तो आर्टिकल 102 क्लॉज 2 और आर्टिकल 191 क्लॉज 2 फॉर एमपी एंड एमएलए के डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में बोला गया, ठीक है ना। डिफेक्टेड कौन हो सकता है, कोई भी अगर इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो गिव अप करता है या वोट करता है अगेंस्ट अपने पार्टी के, तो वो डिफेक्शन माना जाएगा। कोई इंडिपेंडेंट मेंबर्स और नॉमिनेटेड मेंबर्स के बारे में डिफेक्शन के बारे में बात किया गया। कुछ एक्सेप्शंस हैं कि अगर मान लेते हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का सदस्य चुनने के बाद अगर स्पीकर या चेयरमैन बनता है, ठीक है ना, तो वह डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। Party could be merged into another political party by two third majority, तो यहां भी ये डिफेक्शन नहीं माना जाएगा, जाने वाले के लिए भी आने वाले के लिए भी ये सारी चीजें नहीं मानी जाएगी। अब प्रेजाइडिंग जो ऑफिसर होते हैं ना, जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर यानी कि जैसे लोकसभा में स्पीकर हो गए, decides on the question of disqualification. Issue is Supreme Court interpretation in GV Viswanathan judgment in 1996 case.
Unattached member Amar Singh MP, इनके बारे में बताया गया था। एडवांटेज क्या है? Stability of the party discipline होता है। डिसएडवांटेज क्या है कि freedom of members get affected. अब ये पूरा का पूरा आपके पास ये पूरा एक डिस्कशन आपको दिखाई दे रहा है जो कि इंडियन एक्सप्रेस का है कि क्या इसके एडवांटेजेस हैं डिफेक्शंस के, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, जो कि ये न्यूज में कई बार अभी आया, ये भी आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। अभी राजस्थान के मुद्दे में भी कुछ दिन पहले आया था। तो डिसएडवांटेजेस ये है एंटी डिफेक्शन लॉ का कि मेंबर के फ्रीडम को ये क्या करता है, प्रभावित करता है, और एडवांटेज ये है कि पार्टी के अंदर डिसिप्लिन, अनुशासन और स्थिरता को ये मेंटेन करता है। So this is the positive aspect of that. ठीक है, इतनी बातों को ध्यान में रखना है सर। तो इस पूरे पॉइंट को, इसको पूरा का पूरा ये आपका ब्रीफ है पूरा एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के। अगर केवल इतनी ही बातों को अगर आप लिख दें, 150 वर्ड्स में आए एंटी डिफेक्शन लॉ को लिखने के लिए, तो आप सीधे तरीके से इसको लिख सकते हैं, इसको छाप सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के। ठीक है, ये पूरा मसला है। दरअसल क्या है कि कंटेक्स्ट क्या है कि नॉमिनेटेड एमपी हैं स्वपन दास गुप्ता, इन्होंने राज्यसभा से रिजाइन कर दिया। ठीक है ना, इनका जो टर्म था पूरा एक साल जो बचा हुआ था, जो छह साल का होता है, उसे एक साल पहले ही इन्होंने क्या कर दिया, राज्यसभा की सदस्यता अपनी त्याग दी, रिजाइन कर दिया। स्वप्न दास गुप्ता एमपी थे, नॉमिनेटेड मेंबर थे ये, स्वपन दास गुप्ता ने कर दिया। So what is the issue now? Opposition had raised the issue of his disqualification from Rajya Sabha under anti-defection law because the BJP had fielded Dasgupta as its candidate for Tar, uh, Tarakeshwar constituency in the West Bengal Assembly elections. अभी आप जानते हैं कि पश्चिम बंगाल का जो है वो विधानसभा चुनाव हो रहा है और उसमें तारकेश्वर कॉन्स्टिट्यूएंसी से ये क्या कर रहे हैं, ये जो है सो अपना जो है सो अपनी सदस्यता, अपने उम्मीदवारी फाइल कर रहे हैं बीजेपी की सीट पे। ठीक है ना, तो अपोजिशन ने इसके लिए आवाज उठाना शुरू कर दिया कि ये डिस्क्वालिफिकेशन माना जाएगा, it is a violation of anti defection law कि इन्होंने अपने समय से पहले त्याग पत्र दे दिया। ये मुद्दा है, अब मैं बता रहा हूँ। और नॉमिनेटेड मेंबर्स कौन कौन से हैं? राज्यसभा के पास 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं, डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से प्रेसिडेंट उनको नॉमिनेट करने का काम करते हैं। जो ब्रॉड क्राइटेरिया है फॉर नॉमिनेशन का is that they should have distinguished themselves in the field of literature, science, art and social service. ये बात समझ पा रहे हैं। President nominate such individual on the recommendation of recommended by the centre. ठीक है ना, तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, इनको नॉमिनेट करने का काम करेंगे, मंत्रिपरिषद की सलाह पे करेंगे। Nominated members have the same rights and privileges as elected members with one notable difference, they cannot vote in the election of the president. ठीक है ना, केवल नॉमिनेटेड मेंबर्स क्या करते हैं, ये जो होते हैं वो वोट नहीं कर सकते राष्ट्रपति के चुनाव में, बाकी उनके पास वही पावर्स, वही राइट्स अवेलेबल हैं जो इलेक्टेड मेंबर्स के पास उपलब्ध होते हैं। ये बातों को भी याद रखेंगे सर, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है ना, सो आपने देख लिया डिफेक्शन के बारे में पूरा, आपने देख लिया, डिटेल समझ लिया, और ये जो पावर्स है इनके बारे में भी समझ लिया। एंटी डिफेक्शन लॉ ये हमने आपको बता दिया कि टेंथ शेड्यूल के जो है उसको जोड़ा गया था बावनवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1985 में, 1985 में, 1985 में ऐड किया गया। पर्पस क्या था कि amendment was to bring stability and government by deterring MP and MLA from changing their political parties on who yet they were elected. ठीक है ना, तो ये पार्टी के अंदर स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए और सरकार की स्थिरता के लिए जरूरी था और डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए इसको लाया गया था।
Penalty for shifting political loyalty is the loss of parliamentary membership and a bar on becoming a minister, ठीक है ना। और इस जो आप शिफ्ट करते हैं इसके लिए पेनल्टी दंड क्या है कि is the loss of loss of parliamentary membership, आपकी संसदीय सदस्यता समाप्त हो जाएगी और आपको जो है सो मंत्री बनने से आपको रोका जा सकता है, बार ऑन बिकमिंग मिनिस्टर्स, ठीक है। इतनी बातें हो गई। The law specifies the circumstances under which changing of political party by MP invite action under the law. It covers three types of scenario with respect to MP switching parties, ठीक है ना। तो तीन प्रकार की स्थिति जो आपने देख ही लिया पहले। Member elected on the ticket of political party voluntarily gives up membership such a party, votes in the house contrary to the wishes of the party. ये हमने बता दिया कि किस आधार पे किसी व्यक्ति की जो है सो एंटी डिफेक्शन लॉ के कारण सदस्यता समाप्त हो सकती है। तो अगर आप क्या करते हैं, अपनी मेंबरशिप को स्वेच्छा से छोड़ देते हैं, ठीक है ना, तो ये आपकी पॉलिटिकल पार्टी में समाप्त हो जाती है, ठीक है। दूसरा, when MP has won his or her seat independent candidate के रूप में and after election joins a political party छह महीने के भीतर for nominated members, sorry political party join कर लेता है, ठीक है। नॉमिनेटेड मेंबर्स के लिए विद इन सिक्स मंथ्स अगर वो क्या करता है, वो अपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेता है तो भी उसकी सदस्यता यहाँ पर समाप्त हो जाती है, ठीक है ना। ये इतनी बातें यहाँ पर कही गई। So this is called anti defection law, ठीक है। मैं बताना चाहूंगा सर कि अब आप लोगों में से देखिए जो लोग भी 2021-22 के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं, 21 के लिए, 22 के लिए, 23 के लिए, तो आपके लिए अभी 17 मार्च से यानी कि कल से बैच शुरू हुआ है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। विलंब मत कीजिए, आपको बिल्कुल मन से पढ़ना चाहिए। कई बैचेस यहाँ पे आपको देखेंगे, one year batches, one year batches, two year batches, Hindi batches, English batches, जो है तमाम बैचेस आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना। लॉट्स ऑफ बैच जो आप देख पा रहे होंगे, कंप्लीट बैच, एनसीईआरटी बैच, तमाम। आपके पास दो ऑप्शन है, आपके पास एक प्लस का है, दूसरा आइकॉनिक का है। प्लस के ये बेनिफिट्स हैं, आइकॉनिक के ये बेनिफिट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना। अब आप देखेंगे ऑप्शनल के पास भी आपके पास ऑप्शनल का भी ऑप्शन है कि आपको ऑप्शनल लेके भी पढ़ना चाहिए। मैं यही कहूंगा कि आप केवल जीएस पढ़ करके काम नहीं कर सकते, आपको ऑप्शनल भी पढ़ना पड़ेगा। तो आपके पास क्या है कि Unacademy के प्लेटफॉर्म पे आप देखेंगे कि आपके पास जीएस यानी कि प्लस और ऑप्शनल प्लस का भी ऑप्शन दिया गया है। You have the option for that, ठीक है ना। जीएस के लिए आप देखेंगे पूरी live classes, test series, quizzes, structured course, unlimited access सबको दिया जा रहा है, ठीक है ना। और आप यही चाहिए, लाइव क्लासेस चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कभी लाइव क्लास छूट गई तो आप रिकॉर्डेड नहीं देख सकते। आपके पास जब तक Subscription तब तक उसको अनगिनत बार आप देख सकते हैं। So you can go for live classes, test series and quizzes, structured courses होते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस होता है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि हर एक क्लास के साथ आपको पीडीएफ भी शेयर किया जाता है, उस क्लास का पीडीएफ भी आपको मिलता है। और साथ ही साथ मैं बताऊं कि आप जो भी सर बोर्ड पे लिखेंगे, वहां पर वो पेन पे लिखेंगे, वो सारी चीजें लिखा हुआ भी आपके पास जा सकता है। यानी कि एक एक बात जो कि टीचर यहाँ लिखते हैं बोर्ड के ऊपर में, वो सारी चीजें आपके पास वहां तक जा सकती हैं। Then you can go for, यार आपका UPSC जीएस सीएस के लिए जा सकते हैं, ऑप्शनल के लिए जा सकते हैं। तो मैं कहूंगा कि आपको जो है सो अपना कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं, ये आइकॉनिक प्लस का कॉम्बिनेशन ले लें, प्लस प्लस का कॉम्बिनेशन ले लें, कोई भी आप लेना चाहें आप ले सकते हैं, that is your choice. तो मैं कहूंगा कि इसको आप लेकर के आप आगे बढ़ सकते हैं, राइट सर सर मैम।
उसका देखेंगे फ्री टेस्ट सीरीज वगैरह Unacademy का हो रहा है थर्टीन मार्च से, ये आपने देखा, ये जितने भी बैचेस हैं ये आपको देखने को मिल रहा है, there lots of batches that you could find, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे क्या कि आपके पास क्या है, कॉम्बैट का प्रोग्राम चल रहा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को है, ग्यारह बजे से है, ठीक है ना, हर एक संडे को हो रहा है। PAWAN10 का कोड अप्लाई करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे आ जाइए, गवर्नेंस I R आपका आ रहा है, काफी दिनों से आ रहा है, ये अब थोड़ा हद हो गया है, मुझे लगता है देखना पड़ेगा क्यों नहीं आ पा रहा है ये। सो पॉलिटी गुरु का चैनल आप जो है सो ज्वाइन कर लीजिए, जितने भी लोग हैं, so just join this Polity Guru channel, ठीक है ना। सो सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और कहीं भी कभी भी किसी प्रकार का कोई भी आपको Subscription लेना हो Unacademy का, ठीक है ना, जीएस के लिए लेना हो, जीएस प्लस ऑप्शनल के लिए लेना हो, आइकॉनिक का लेना हो, यूज this code PAWAN10, ठीक है ना, क्योंकि आप मेरे गाइडेंस, मेरे मेंटोरशिप में रहेंगे। If you are using my code, आप मेरे से बातचीत कर सकते हैं, मेरे से अपनी चीजों को ये क्या कर सकते हैं, अब वो अप्रिशिएट करवा सकते हैं, ठीक है। सो आपके पास सारी चीजें, so just use this code PAWAN10 and Polity Guru के टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर लें, ठीक है सर एंड मैम्स। सो चलिए अभी क्लास को यहीं रखते हैं, फिर हम लोग मिलेंगे शाम के चार बजे, जहां हम लोग पॉलिटी में बात करने वाले हैं, आज पार्लियामेंट्री फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं, राइट सर एंड मैम्स। चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, till then bye bye, take care everyone, lots of love and blessings, enjoy your day.